The live TV, sach sabse age.
जो मैं कहने जा रहा हूँ उसको सुन के आप बड़े हैरान होंगे, आपको बड़ी हैरानी होगी, लेकिन सच्चाई यही है। इस बात से आपको समझ में आएगा कि जो ये गौ भक, गौ सेवा, गौ रक्षा, वीएचपी, बजरंगदल जैसे संगठन दिखाते हैं, उनकी सच्चाई क्या है और असलियत में कौन गौ हत्या करता है और कौन गौ गौ जो गौ जो गाय को मारते हैं उनके समर्थन में उतरते हैं। मुरादाबाद की घटना है। मुरादाबाद में वीएचपी और बजरंगदल के नेताओं ने गौ हत्या करवाई और इसलिए करवाई कि वो एसएचओ को हटवाना चाहते थे। चार गिरफ्तार भी हुए और उनके नाम सुन के आप हैरान हो जाएंगे। हैरान इसलिए हो जाएंगे क्योंकि उनके नाम है सुमित विश्नोई, उन नामों में शामिल हैं। सुमित विश्नोई और उसके साथी चाहते थे मोनू बजरंगी जिसका नाम है और रमन चौधरी, ये लोग चाहते थे एसएचओ को हटवाना। तो एक शहाबुद्दीन नाम के व्यक्ति को हायर किया और उससे गौ हत्या करवाने का काम किया और उसका आरोप लगवा लगाने के लिए उसका वॉलेट वहाँ छोड़ा गया, आईडीज छोड़ी गई और पूरा का पूरा एक साजिश रची गई। पुलिस ने बहुत समझदारी के साथ इस पूरे के पूरे मामले को क्रैकडाउन क्रैक किया और फिर इनकी गिरफ्तारी करी। पुलिस वाले खुद सुना रहे हैं, मैं आपको सुना दूंगा। ये पूरा का पूरा मामला जो है ये मुरादाबाद डिस्ट्रिक्ट पुलिस का के अंडर में आता है। मुरादाबाद डिस्ट्रिक्ट पुलिस ने जुबैर ने लिखा है कि जो बजरंगदल का डिस्ट्रिक्ट चीफ है सुमित विश्नोई, इसका नाम मोनू बजरंगी से जाना जाता है, और उसका एक साथी रमन चौधरी और राजीव चौधरी, इन तीन को गिरफ्तार किया और चौथा है शहाबुद्दीन। किस चीज़ के लिए? गौ हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया है। इस गैंग ने गायों की हत्या करी दो जगह के ऊपर पंद्रह दिनों में। मोनू बिश्नोई ने दो हज़ार रुपये दिए शहाबुद्दीन को गाय काटने के लिए। मकसद इनका ये था कि महमूद को जेल भेजें ताकि एक दूसरा व्यक्ति है महमूद, महमूद को जेल भेजें ताकि एसएचओ को हटाया जा सके। महमूद के फ़ोटो को और नाम को उस जगह पर छोड़ा गया जहां गौ हत्या की गई और उसके बाद ताकि जो पुलिस है वो महमूद तक पहुंच सके और उसको जेल पहुंचा सके। जब पहली गौ हत्या हुई तो पुलिस ने महमूद को गिरफ्तार नहीं किया। सुमित बिश्नोई और टीम ने एक और साजिश रची एसएचओ को हटाने के लिए और फिर से गौ हत्या कराई। और गौ हत्या कराने के बाद ये तीनों ने, चारों ने मिलकर जो गाय का सर था उसको एक जगह पे छोड़ा और उसको लेकर एसएचओ के खिलाफ जो है प्रदर्शन करने लगे। लेकिन पूरी की पूरी जो साजिश थी वो बेनकाब हो गई और इन सब लोगों को पकड़ लिया गया। पकड़ा किनको गया है उनके नाम पुलिस वाले भी सुनाएंगे आपको, मैं भी सुना रहा हूँ। बजरंग दल का अध्यक्ष है मुरादाबाद का सुमित बिश्नोई, जिसको मोनू बजरंगी कहते हैं, रमन चौधरी, राजीव चौधरी और शहाबुद्दीन, दो हज़ार रुपये देकर। अब पुलिस वाले क्या कह रहे हैं ज़रा सुन लीजिए आप, आपको खुद समझ में आ जाएगा। देखिए इस वीडियो।
चार लोगों की गिरफ्तारी हुई है। इसमें एक साहबुद्दीन पुत्र मुजफ्फर हुसैन है, ये ग्राम चेतरामपुर थाना छजलेट के रहने वाले हैं। दूसरे रमन चौधरी हैं, ये थाना छजलेट के ही रहने पर रहने वाले हैं, ग्राम खानपुर के। तीसरे हैं मोनू बिश्नोई उर्फ सुमित, ये रसूलपुर गुज्जर थाना कांट के रहने वाले हैं। और जो चौधरी हैं जो कि ग्राम चक पचोकरा थाना छजलेट के रहने वाले हैं।
ये वीडियो आपने देखा, पुलिस वालों ने किस तरह से बताया। बहुत लंबा प्रेस ब्रीफिंग रहा है ये, पुलिस का प्रेस प्रेसर जो रहा है उसका आखिरी का हिस्सा भी आप सुनिए ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए कि ये कैसे आपराधिक प्रवृत्ति के लोग हैं जो भाजपा की विचारधारा के समर्थक हैं, बजरंगदल विश्व हिंदू परिषद के अध्यक्षों में से हैं, और ये इनकी हरकतें क्या हैं, सुनिए।
जेल भेजा जा रहा है। ये जो अभियुक्त जो जेल भेजे जा रहे हैं, इनमें से जो रमन चौधरी, इनके विरुद्ध पहले भी 2021 में एक तीन सौ छियासठ का मुकदमा है। राजीव चौधरी है, इनके विरुद्ध 2019 में एक एक सौ सैंतालीस, अड़तालीस और चार सत्ताईस, पाँच सौ छः, पाँच सौ छः का मुकदमा है। 2019 में इनके ऊपर तीन सौ तेईस, चार सौ बावन, पाँच सौ चार, पाँच सौ छः का मुकदमा है। फिर, फिर 2019 में एक सौ सैंतालीस, अड़तालीस, चार सौ बावन का एक और मुकदमा इनके विरुद्ध है। और इसी तरीके से जो मोनू बिश्नोई हैं, इनके विरुद्ध 2015 में एक मुकदमा है एक सौ सैंतालीस, उनचास, तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार का। और दो हज़ार तेईस में इनके ऊपर थाना कांट में एक सौ सैंतालीस, तीन सौ चार, तीन सौ तेईस, पाँच सौ छः का एक मुकदमा है।
तो दोस्तों देखा आपने किस तरह से गौ हत्या कराई बजरंगियों ने, विश्व हिंदू परिषद के नेताओं ने, बजरंगदल के जिला अध्यक्ष ने मुरादाबाद में, ताकि कैसे विवाद हो और एसएचओ को हटाया जा सके। जो लोग एक एसएचओ को हटाने के लिए गाय को काट कटवा सकते हैं, तो आप कल्पना कर सकते हैं वो दूसरी हरकतों के लिए कितना कुछ आगे जाके कर सकते हो। उसके बाद तो हद ही कर दी। जुबैर ने इस वीडियो को शेयर किया और भी लोगों ने किया कि कैसे फिर बजरंगी जो हैं वो इन गौ हत्या, गाय के हथियारों के समर्थन में उतर आए और नारेबाजी पुलिस के खिलाफ करने लगे। ये इनका असलियत में गौ प्रेम है, ये इनकी गौ रक्षा है और गौ सेवा है। देखिए ज़रा इस वीडियो में आपको देखेंगे बजरंगदल के और वीएचपी के कार्यकर्ता नेता गाय के हथियारों को बचाने के लिए अपनी परेड निकालते हुए देखिए।
मैं इनकी तस्वीर में दिखा देता हूँ आपको, सचिन गुप्ता है, पत्रकार, उन्होंने डाली है और लिखा है, ये तस्वीर लगा दी सचिन गुप्ता जी के ट्वीट में कि यूपी मुरादाबाद जिला पुलिस ने गाय काटने में बजरंग दल जिला प्रमुख सुमित उर्फ मोनू बिश्नोई बजरंगी सहित रमन चौधरी, राजीव चौधरी, शहाबुद्दीन को पकड़ा है। इस गैंग ने पंद्रह दिन में दो जगह गौकशी कराई। मकसद था शहाबुद्दीन के दुश्मन महमूद को जेल भिजवाने का। सोचिए आप, इसलिए गौकशी वाली जगह महमूद का फोटो नाम छोड़ा गया जो मैंने आपको सुनाया। फिर पुलिस ने महमूद को नहीं पकड़ा, फिर और अवशेष फेंक दिए गौकशी करके एसएचओ के खिलाफ प्रोटेस्ट करने लगे। और ये तस्वीर इनकी जो आपको दिख रही है, ये सब जो भाजपा की विचारधारा के समर्थक हैं और कैसे ये बजरंग दल के वहाँ का जिला अध्यक्ष है जो गाय कटवाने के लिए दो हज़ार रुपये देता है। तो आप सोचिए इनकी असलियत क्या है और ये क्या-क्या करा सकते हैं। भाजपा के तो विचारधारा के लोग वैसे भी ऐसे कई जगह पाए जाते हैं। गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री खड़े होकर सदन में कह रहे थे, मैंने अपने आंखों से देखा था, कानों से सुना था, जो वीडियो मौजूद है उसमें, कि कैसे पारेकर साहब कह रहे थे, अब उस दुनिया में नहीं है, कि कोई भी बीफ की शॉर्टेज नहीं होगी, हमने पर्याप्त बीफ की व्यवस्था कराने के लिए कर्नाटक से बात करी और तमाम चीज़ें हैं। तो ये तो एक चीज़ है। दूसरा, ये नेता है, बीजेपी का मंत्री है, सनबोर शुलाई, शिलोंग का, इसने कैसे 2021 में बयान दिया था कि लोगों को और प्रोत्साहित करना चाहिए ताकि और ज़्यादा बीफ खाएं, चिकन ज़्यादा बीफ खाएं, मटन फिश ज़्यादा बीफ खाएं, क्योंकि बहुत सारे साइट्स ऐसे हैं कि एक रॉन्ग इन्फॉर्मेशन जा रही है माइनॉरिटी के लोगों के अंदर कि बीजेपी काउ स्लॉटर के ऊपर बैन लगाएगी। ऐसा कुछ भी नहीं है। ये भाजपा के मेघालय के मंत्री का बयान था। बयान इसमें समझ में आएगा नहीं आपको, लगा दो स्क्रीनशॉट लगा दिया। तो यही कहूँगा, इस वीडियो को आगे ज़रूर बढ़ाइएगा और इनकी असलियत से लोगों को वाकिफ़ कराइएगा। जय हिंद, जय भारत।
The live TV, sach sabse age.